क्या हाल चाल है दोस्तों, मैं Ravinder Shokeen आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, ब्लैक ग्रेप्स या जामुन मार्केट में आई हो और मैं उसकी वाइन ना बनाऊं, ऐसा नहीं हो सकता। दोस्तों, आज ब्लैक ग्रेप्स की वाइन बनाऊंगा मैं। रेसिपी थोड़ी जरूर पुरानी है, लेकिन हाँ, इंफॉर्मेशन वीडियो में आपको बिल्कुल नहीं मिलेगी। बहुत ही आसान तरीके से आप वाइन बनाना सीख जाएंगे। तो चलो दोस्तों, अंत तक बने रहना मेरे साथ। शुरू करते हैं वाइन बनाना।
काले अंगूर लिए हैं साढ़े नौ किलो। इन्हें मैं अच्छे से धो लूँगा। धोने के बाद इन्हें मैं मिक्सी जार के अंदर ग्राइंड कर लूँगा, इनको अच्छे से पीस लूँगा। आप हाथ से भी इन्हें दबा के मैश कर सकते हैं और अपने कंटेनर में डाल सकते हैं। अंगूरों को गुच्छे से अलग करने के बाद मैंने अच्छे से धोने के बाद इन्हें मिक्सी जार में डालकर पीस लिया है। अब इस पीसे हुए अंगूरों को मैं इस जार के अंदर डाल दूंगा। ये फर्मेंटर है मेरे पास 30 लीटर का। इस फर्मेंटर के बारे में भी बात करेंगे। आप कम और ज़्यादा कैसे बना सकते हो, 4 लीटर, 5 लीटर या 10 लीटर कैसे बना सकते हो, इस बारे में भी वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आज। तो बने रहिएगा दोस्तों अंत तक वीडियो में मेरे साथ। साढ़े नौ किलो अंगूर को पीसने के बाद पल्प और जूस हमारे पास इकट्ठा हुआ है तकरीबन 6 लीटर। तो पर लीटर के हिसाब से, पर लीटर यानी 1 लीटर के हिसाब से मैं इसमें 100 ग्राम देसी खांड का इस्तेमाल करूंगा। आप गुड़ या चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 6 लीटर पल्प और जूस के लिए मैंने 600 ग्राम यहाँ पे देसी खांड ली है। अगर मेरे पास पल्प और जूस कम होता यानी 1 लीटर होता तो सिर्फ 100 ग्राम डालता, 2 लीटर होते तो 200 ग्राम डालता। इसी तरीके से 6 लीटर के लिए मैं यहाँ पे 600 ग्राम देसी खांड का इस्तेमाल कर रहा हूँ।
आप जिस मर्जी फ्रूट से वाइन बना रहे हो, हर एक फ्रूट के अंदर अपनी एक मिठास होती है, उसमें अपना ही एक शुगर होती है, नेचुरल शुगर होती है। उस नेचुरल शुगर से 5 से 7% अल्कोहल आपको वैसे ही मिल जाएगी। आपको फ्रूट, जितना भी आप फ्रूट ले रहे हैं, मान लीजिए कि आपने कोई भी फ्रूट लिया और उसको मैश कर लिया या ग्राइंड कर लिया, आपके पास वो 1 से 2 लीटर के आसपास वो आपको मिलता है। तो मान लीजिए 1 लीटर आपने लिया या 1.5 लीटर आपके पास हो गया, तो 1.5 लीटर के हिसाब से आपको 1 लीटर के हिसाब से 100 ग्राम आपको उसके अंदर शुगर डालनी है। 1.5 लीटर आपके पास है तो आपको 150 ग्राम उसके अंदर शुगर डालनी है। बाकी जितना भी आप पानी उसके अंदर ऐड कर रहे हो, 3 लीटर, 4 लीटर, तो पर लीटर के हिसाब से आप उसके अंदर 200 ग्राम शुगर ऐड कर दीजिए। कभी भी आपको हाइड्रोमीटर की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाइड्रोमीटर को मैंने साइड में फेंक दिया है, मेरे को जरूरत नहीं है, मैं बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करता आज की डेट में।
फ्लेवर के लिए ऐड कर रहा हूं दालचीनी का एक टुकड़ा, 15 इलायची और 10 लौंग। ये दोस्तों बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो मत डालिए। वाइन का पीएच लेवल ठीक रहे उसके लिए मैं ये 2 नींबू का इस्तेमाल कर रहा हूं। आप 5 लीटर बना रहे हैं तो आधा नींबू काफ़ी है, 10-12 लीटर के लिए 1 नींबू काफ़ी है, 15 से 18-20 लीटर के लिए 2 नींबू काफ़ी है। मैं यहाँ पे बना रहा हूँ 26-27 लीटर के आसपास, तो पूरे 2 नींबुओं का इस्तेमाल करूंगा। नींबू के जूस की जगह आप सिट्रिक एसिड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 200 ग्राम गेहूं लिए हैं, तवे पे भूनने के बाद वाइन के अंदर ऐड कर दूंगा। इससे हमारी जो वाइन है उसकी थिकनेस बढ़ जाएगी, पीने में वो पतली पतली नहीं लगेगी। दोस्तों 5 लीटर वाइन के लिए 50-60 ग्राम गेहूं काफ़ी हैं, 100 ग्राम तक डाल सकते हो लेकिन 50-60 ग्राम काफ़ी है।
यहाँ पे मैंने लिया है Pectic enzyme, पाँच लीटर के लिए एक चम्मच काफ़ी है। मैं पच्चीस लीटर से ज़्यादा ही बनाऊंगा तो मैं इसमें पाँच चम्मच ये Pectic enzyme डाल दूंगा। हाँ, अगर आप पाँच लीटर वाइन बना रहे हैं और Pectic enzyme आपके पास नहीं है तो आप एक पपीता ले लीजिए, पपीते का आधा छिलका, यानी सिर्फ छिलका छिलका चाहिए, आधे पपीते का छिलका निकाल लीजिए, उसका इस्तेमाल कीजिए। पपीता आप कच्चा पक्का जैसा मर्जी ले लीजिए। और हाँ दोस्तों, Pectic enzyme का इस्तेमाल हर एक वाइन में कीजिए, इससे आपके जो भी फल आप डाल रहे हैं वाइन के अंदर उनका जूस बहुत जल्दी वाइन के अंदर आ जाएगा। और दूसरा, एंड में ये बहुत जल्दी आपकी वाइन क्लीन भी होगी। क्लीन फाइनिंग एजेंट का भी काम ये पपीते का छिलका करेगा, या फिर ये Pectic enzyme आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। वाइन में जो भी चीज़ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ उन सब चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पाँच चम्मच Pectic enzyme मैंने एक कंटेनर में डाल दिया है। कंटेनर को अब मैं बंद कर दूंगा और एक घंटे के लिए रख के ऐसे ही छोड़ दूंगा ताकि Pectic enzyme अपना काम अच्छे से कर सके। उसके बाद पानी ऐड करूंगा। सभी चीज़ों को कंटेनर में डालकर अच्छे से मैंने कंटेनर को एक बार उठाकर हिला के रख दिया था, मिक्स कर दिया था और एक घंटे के लिए रख के छोड़ दिया था। एक घंटा हो चुका है। अब मैं इसके अंदर एक एक लीटर करके पाँच लीटर पानी डाल दूंगा पहले, और उसके बाद एक किलो देसी खांड डाल दूंगा। आप पहले भी मैंने बताया था, आप खांड की जगह चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, शहद का भी, या फिर गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैंने पाँच लीटर पानी कंटेनर के अंदर डाल लिया है। अब एक किलो देसी खांड 200 ग्राम के पर लीटर के हिसाब से एक किलो, यानी पाँच लीटर मैंने पानी लिया तो पर लीटर के हिसाब से 200 ग्राम अगर मैं खांड डालता हूँ तो एक किलो खांड हो जाती है। तो अब एक किलो खांड मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगा। एक किलो खांड भी मैंने कंटेनर के अंदर ऐड कर ली है। अब दोबारा से मैं पाँच लीटर पानी लूँगा और उसके बाद एक किलो देसी खांड फिर से मैं ऐड कर दूंगा। खांड बीच बीच में इसलिए डाल रहा हूं दोस्तों, अगर पहले से ही कंटेनर को अगर मैंने पानी से भर लिया तो बाद में जगह नहीं बचेगी, तो बीच बीच में ही खांड को ऐड कर लीजिए, वो ज़्यादा अच्छा है। ज़्यादा अगर कंटेनर भर गया, यानी हमें उसे थोड़ा सा खाली रखना होता है, ऊपर तक उसे भर लिया तो वो ओवरफ्लो हो जाएगा फर्मेंटेशन के दौरान। या आप एक काम और भी कर सकते हैं, जितना लीटर पानी आपको डालना है उतने लीटर आप पानी को उबाल लीजिए और उबालने के बाद उसमें पर लीटर के हिसाब से दो सौ ग्राम खांड उसके अंदर मिक्स कर लीजिए और ठंडा होने के बाद कंटेनर के अंदर डाल दीजिए। अगर आपके पास Potassium metabisulfite नहीं है तो बिल्कुल उबलता हुआ ही पानी आपको कंटेनर के अंदर डालना है। कंटेनर में 18 लीटर पानी मैंने डाल लिया है और साढ़े तीन किलो देसी खांड भी मैंने इसमें डाली है। तकरीबन 200 ग्राम पर लीटर के हिसाब से मैंने खांड डाली है। 100 ग्राम खांड कम है, 100 ग्राम खांड से कोई ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। आप देख ही सकते हो कंटेनर को मैंने थोड़ा ऊपर से खाली रखा है। ये रख-, इसको खाली रखना जरूरी है। अगर सिर्फ जूस जूस होता तो कोई दिक्कत नहीं, अगर पल्प होता है तो हमें कंटेनर को थोड़ा सा खाली रखना होता है।
यहाँ पे मैंने लिया है potassium metabisulfite. आपके पास अगर नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका Link मिल जाएगा, आप मंगा सकते हैं। काफ़ी ज़रूरी चीज़ है ये, अगर आप वाइन बनाना पसंद करते हैं तो इसका होना बहुत ज़रूरी है। ये स्टेरलाइज करने के काम आता है। क्वार्टर चम्मच potassium metabisulfite मैं इसके अंदर डाल दूंगा वाइन के अंदर। इससे वाइन के अंदर जो भी बैक्टीरिया होगा वो मर जाएंगे, तो वाइन हमारी ख़राब नहीं होगी। दोस्तों आप पाँच लीटर बना रहे हो तो एक चुटकी भर potassium metabisulfite काफ़ी है, एक या दो चुटकी, इसे अधिक नहीं डालना है, नहीं तो उसकी मात्रा थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। क्वार्टर चम्मच potassium metabisulfite डालने के बाद इसे मैंने एक सूती कपड़े से ढक दिया है और ऊपर से एक रबड़ बैंड मैं इसके लगा दूंगा और इसे थोड़ा मिक्स करके पूरा 24 घंटे के लिए इसको रख, ऐसे ही रख के छोड़ दूंगा। कपड़े से इसलिए ढक रहा हूं दोस्तों, potassium metabisulfite से एक अलग सी दुर्गंध आती है, वो दुर्गंध हमारी वाइन से बाहर निकल जाएगी। वैसे तो आप इसे कपड़े से नहीं भी ढकोगे, एयरलॉक सीधा सीधा भी लगा दोगे तो सी ओ टू के साथ वो फिर भी बाहर निकल ही जाएगी। फिलहाल के लिए इसे 24 घंटे के लिए ऐसे ही हम छोड़ देंगे, उसके बाद ईस्ट ऐड करेंगे। तो चलो दोस्तों मिलते हैं 24 घंटे के बाद। कंटेनर को रखे हुए 24 घंटे हो चुके हैं। कंटेनर को मैंने एक सूखी और अंधेरी जगह पे रखा है। बल्ब जलाने के बाद ही यहाँ पे रोशनी होती है। आपको भी ऐसे ही करना है। दोस्तों अब समय है ईस्ट डालने का, तभी हमारी वाइन में फर्मेंटेशन चालू होगी। इसके लिए मैंने ली है लालविन E C triple one eight yeast. तकरीबन मैं इसी ईस्ट का इस्तेमाल करता हूँ, काफ़ी अच्छी ईस्ट है ये। हाँ दोस्तों एक और भी बात, पाँच लीटर वाइन बना रहे हो या बीस लीटर बना रहे हो, तीस लीटर बना रहे हो, दोस्तों ज़्यादा ईस्ट डालने की ज़रूरत नहीं है। आधा पैकेट या आधे का आधा पैकेट भी डालोगे तब भी ईस्ट काम करेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ईस्ट की क्वालिटी बस अच्छी होनी चाहिए। मैंने सिर्फ आधे पैकेट ईस्ट का ही इस्तेमाल अपनी वाइन के अंदर किया है। कुछ ही घंटे में फर्मेंटेशन चालू हो जाएगी। फर्मेंटर का ढक्कन मैंने ऊपर से लगा दिया है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर देता हूँ। मिक्स करने के बाद जो एयर लॉक है उसके अंदर मैं विस्की डालूंगा, वोडका भी डाली जा सकती है, हाँ वैसे आप पानी भी डाल सकते हैं। एयरलॉक में भी मैंने विस्की डाल दी है। अब तीन चार घंटे के बाद चेक करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों तीन चार घंटे के बाद।
चलो बात कर लेते हैं फर्मेंटर की भी। फर्मेंटर का Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप परचेज कर सकते हैं, आपको घर पे डिलीवर हो जाएगा। लेकिन ये काफ़ी महंगा है, पैंतीस सौ रुपये के आसपास का ये आया था और ये बहुत हल्का प्लास्टिक का है, फूड ग्रेड के का है, कोई इशू नहीं है उसमें, लेकिन हल्का बहुत है। अगर इसमें कुछ भी हल्का सा लग गया तो ये फट जाएगा और पैंतीस सौ रुपये बेकार। इससे ज़्यादा अच्छा है बीस लीटर वाला बिसलरी का जार, उसके ऊपर बर्थडे वाला बड़ा वाला गुब्बारा बहुत ही अच्छे से फिट हो जाता है, बहुत ही अच्छा एयरलॉक का काम करता है। बस गुब्बारे के अंदर शुरू में दो से तीन छेद कर दीजिए, पाँच सात दिन तक कोई दिक्कत नहीं। जब फर्मेंटेशन बंद हो जाए तो गुब्बारे को चेंज कर दीजिए, दूसरा बैलून लगा दीजिए, आपका काम हो जाएगा, बहुत ही सस्ते में हो जाएगा।
दो घंटे से अधिक का समय हो चुका है, एयरलॉक में बबल्स आने चालू हो गए हैं, यानी कि वाइन के अंदर फर्मेंटेशन चालू हो गई है। अब दोस्तों मिलते हैं चौबीस घंटे के बाद।
फर्मेंटेशन शुरू हुए 24 घंटे हो चुके हैं। अब मैं इसकी नॉब ये खोल लेता हूँ। इसमें नॉब है, आप अपने कंटेनर का ढक्कन जो भी आपने एयरलॉक लगा रखा है उसको हटा दीजिए और उसके बाद अच्छे से एक बार मिक्स कर दीजिए ताकि थोड़ी सी ऑक्सीजन वाइन के अंदर चली जाए और ईस्ट को मिल जाए, जिससे हमारी ईस्ट अच्छे से काम करती रहे, वो हेल्दी बनी रहे। दोस्तों, ऐसा हमें लगातार सात दिन तक करना है। डेली 24 घंटे में एक बार सात दिन तक इसी तरीके से कंटेनर को खोलना है और मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसे छान लेंगे। वो प्रोसेस हम अगली वीडियो में देखेंगे, इसके अगले भाग में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।